ओम शांति। बाबा की याद अस्त्र की तरह है जो दिखाई नहीं देता, परंतु बड़े-बड़े विघ्नों को, बड़ी-बड़ी समस्याओं को क्षण भर में खत्म कर देता है। यूँ तो माया भी दिखाई नहीं देती, इसलिए ईश्वरीय याद और याद में आने वाले विघ्नों को यथार्थ समझने के लिए हमें भी देह से न्यारा, अदृश्य, निराकारी स्वरूप में देही अभिमानी स्थिति में टिकना अति आवश्यक है। यदि देहभान में होंगे तो न यथार्थ योग लग सकेगा, न माया को परख सकेंगे। इसलिए बाबा बार-बार हमें याद में रहने की श्रीमत देते हैं। और याद से क्या-क्या प्राप्तियां हैं, ईश्वरीय याद यथार्थ है या नहीं है, इन विभिन्न पहलुओं को बहुत विस्तार से समझाते हैं। तो आज की मुरली भी ईश्वरीय याद पर ही आधारित है। अभी हम सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। आज है 8 जनवरी 2024। बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, बाप की याद में रह सदा हर्षित रहो। याद में रहने वाले बहुत रमणीक और मीठे होंगे। खुशी में रह सर्विस करेंगे। प्रश्न है, ज्ञान की मस्ती के साथ-साथ कौन सी चेकिंग करना बहुत ज़रूरी है? हम्म, आज का उत्तर है, ज्ञान की मस्ती तो रहती है, लेकिन चेक करो देही अभिमानी कितना बने हैं। ज्ञान तो बहुत सहज है, लेकिन योग में माया विघ्न डालती है। गृहस्थ व्यवहार में अनासक्त हो रहना है। ऐसा ना हो माया चूही अंदर ही अंदर काटती रहे और पता भी ना पड़े। अपनी नब्स आपे ही देखते रहो कि बाबा के साथ हमारा हड्डी प्यार है।
कितना समय हम याद में रहते हैं। तो ये सब चेकिंग हमें गहराई से करनी है। आज का गीत है जले क्यों ना परवाना।
जले न क्यों, जले न क्यों, जले न क्यों परवाना, जले न क्यों परवाना, जले न क्यों, जले न क्यों, जले न क्यों परवाना, जले न क्यों परवाना। शमा दिखा कर हुस्न के जलवे, शमा दिखा कर हुस्न के जलवे, बना दे जब दीवाना, जले न क्यों परवाना।
ओम शांति। मीठे मीठे बच्चों ने गीत की लाइन सुनी। जबकि बाप इतना जलवा दिखाते हैं, तुम इतने हसीन बन जाते हो, तो क्यों ना ऐसे बाप का बन जाना चाहिए जो बाप शाम से सुंदर बनाते हैं। बच्चे समझते हैं हम सांवरे से गोरे बनते हैं। बुद्धि से समझ आती है ना, स्वीकार होता है कि बाबा का ज्ञान अंदर धारण होता जा रहा है और मैं आत्मा पतित से पावन बनती जा रही हूँ। हल्कापन आ जाता है, खुशी आ जाती है। एक की बात नहीं है, वो लोग श्री कृष्ण को श्याम सुंदर कह देते हैं। चित्र भी ऐसा बनाते हैं, कोई सुंदर तो कोई श्याम। मनुष्य समझते नहीं कि यह हो कैसे सकता है, है ना? एक ही आत्मा कैसे श्याम और फिर सुंदर। सतयुग का प्रिंस श्री कृष्ण सांवरा हो ना सके। श्री कृष्ण के लिए तो सब कहते हैं, क्या श्री कृष्ण जैसा बच्चा मिले, पति मिले, फिर वह श्याम कैसे हो सकता है? हुँ? कुछ भी समझते नहीं है। श्री कृष्ण को सांवरा यानी श्याम क्यों बनाया है? कारण चाहिए, है ना? रीजन तो पता होना चाहिए ना। यह जो दिखाते हैं सर्प पर डांस किया, ऐसी बात तो हो ना सके। हुँ? शास्त्रों में ऐसी ऐसी बातें सुनकर कह देते हैं।
वास्तव में ऐसी कोई बातें है नहीं जैसे चित्रों में दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं चित्रों में? शेषनाग की शैया पर नारायण बैठा है। ऐसी कोई सर्प की शैया आदि होती नहीं। ये तो सब प्रतीकात्मक रूप से दिखा देते हैं। इतने सैकड़ों मुख होते हैं क्या? कैसे कैसे चित्र बैठ बनाए हैं? बाप समझाते हैं इनमें कुछ भी रखा नहीं है। यह सब भक्ति मार्ग के चित्र हैं, परंतु यह भी ड्रामा में नोंद है। तो ड्रामा अनुसार सब कुछ ठीक है। शुरू से लेकर इस समय तक जो नाटक शूट हुआ है उनको फिर रिपीट करना है। यह सिर्फ समझाया जाता है कि भक्ति में क्या-क्या करते हैं, कितना खर्चा करते हैं, कैसे-कैसे चित्र आदि बनाते हैं। आगे यह जब यह सब देखते थे, पहले जब हम ज्ञान में नहीं थे तो आगे जब यह सब देखते थे तो इतना वंडर नहीं खाते थे। अब जब बाप ने समझाया है तो बुद्धि में आता है बरोबर यह सब भक्ति मार्ग की बातें हैं। बुद्धि नहीं लगाते थे पहले तो। भक्ति में जो कुछ होता है वह फिर भी जरूर होगा, एज it is सब कुछ रिपीट होगा, सिवाय तुम्हारे और कोई भी यह समझ ना सके। यह तो जानते हो ड्रामा में जो पहले से नूंद है वही होता रहता है। अधर्मों का विनाश एक धर्म की स्थापना होती है, इसमें बड़ा कल्याण है। अभी तुम यह प्रार्थना आदि कुछ नहीं करते हो, वह सब करते हैं भगवान से फल लेने के लिए। फल क्या है? हम्म, फल क्या है? फल है जीवन मुक्ति, इसलिए प्रार्थना करते हैं ना। तो यह सब समझाया जाता है। यहाँ है प्रजा का प्रजा पर राज्य। गीता में है भारतवासी कौरव पांडव क्या करत भय।
बरोबर यादवों ने मूसल निकाले, अपने कुल का विनाश किया। यह सब आपस में दुश्मन है। तुम न्यूज़ आदि सुनते नहीं हो, जो सुनते हैं वह अच्छी तरह से समझ सकते हैं। सबको पता है कैसी कैसी इस समय स्थितियां चल रही हैं बाहर। तो ये सारे मिसाइल्स, बॉम्ब्स आदि किस लिए बने हैं? रखने के लिए तो नहीं बने ना। दिन प्रतिदिन अंदर खिटपिट बहुत है। है तो सब क्रिश्चियन, परंतु अंदर खिटपिट बहुत है। घर बैठे ही एक दो को उड़ा देंगे। तुम, तुम क्या कर रहे हो? वो तो अपना काम कर रहे हैं। तुम राजयोग सीख रहे हो तो राजाई करने के लिए पुरानी दुनिया की सफाई ज़रूर चाहिए, है ना? फिर नई दुनिया में सब कुछ क्या होगा? नया होगा। सफाई हो जाएगी, फिर नई दुनिया में सब कुछ नया होगा। पांच तत्व भी वहां सतो प्रधान होंगे। समुद्र की ताकत नहीं जो उछल कर नुकसान कर दे, ऐसा नहीं कर सकता। अभी तो पांच तत्व कितना नुकसान करते हैं। वहां सारी प्रकृति दासी हो जाएगी, इसलिए दुख की कोई बात नहीं। यह भी बना बनाया ड्रामा का खेल है। यदि ड्रामा समझते हैं तो दुख की बात नहीं, लेकिन अगर ड्रामा नहीं समझते, रियल समझते हैं तो फिर तो बहुत दुख होगा ना। तो इसलिए याद रखना है ये ड्रामा है। स्वर्ग कहा जाता है सतयुग को। क्रिश्चियन लोग भी कहते हैं पहले पहले हेवन था। भारत अविनाशी खंड है। सिर्फ उन्हों को पता नहीं कि हमको लिबरेट करने वाला बाप भारत में आता है। शिव जयंती भी मनाते हैं तो भी समझ नहीं सकते हैं। वंडर है, शिव जयंती मनाते हैं, हर वर्ष मनाते हैं, फिर भी ये बात नहीं समझते हैं कि इसका अर्थ क्या है कि खुद परमात्मा इसी सृष्टि पर, इसी भारत देश में अवतरित होते हैं, तो नहीं समझते हैं। तो बाबा कहते हैं कि तो भी समझ नहीं सकते हैं, अभी तुम समझाते हो कि भारत में शिव जयंती मनाई जाती है। ज़रूर शिव बाबा ने भारत में आकर हेवन बनाया है, अब फिर बना रहे हैं।
जो प्रजा बनने वाले होंगे ना, उन्हों की बुद्धि में कुछ भी बैठेगा नहीं, है ना। इसीलिए परेशान नहीं होना। अगर किसी की बुद्धि में कुछ बैठता नहीं है, समझ जाओ, है ना, कि ये आत्मा, इसका पार्ट यही है, तो हम खुद परेशान होकर अपना पार्ट खराब नहीं करें। इसलिए बाबा कहते हैं कि तो उनकी बुद्धि में कुछ बैठेगा नहीं। जो राजधानी वाले होंगे वह समझेंगे बरोबर हम शिव बाबा के बच्चे हैं। प्रजापिता ब्रह्मा भी है, लिबरेटर, ज्ञान का सागर खुद बाबा है। ब्रह्मा को नहीं कहेंगे, हम्म, ब्रह्मा भी उनसे लिबरेट होता है। लिबरेट सबको एक बाप ही करते हैं, क्योंकि सब तमो प्रधान है। ऐसे अंदर में विचार सागर मंथन चलना चाहिए। हम ऐसी मुरली चलाएं, कैसी मुरली चलाएं जो मनुष्य झट समझ जाए। बच्चे नंबरवार तो हैं ही, यह है नॉलेज। इनकी रोज स्टडी करनी चाहिए। हम्म, एक दिन भी नागा नहीं, रोज स्टडी करनी चाहिए। डर के मारे पढ़ाई ना पढ़ना, यह तो ठीक नहीं है, हम्म, तो गलत बात है ना। फिर कहेंगे कर्म बंधन है। देखो शुरू में कितने छूट कर आए, फिर कहीं चले भी गए, हुआ ना ऐसे। सिंध में बहुत बच्चियां आई, फिर हंगामे के कारण कितने दुश्मन बन पड़े। पहले उन्हों को ज्ञान बहुत अच्छा लगता था, समझते थे इनको डॉट यानी भगवान की देन मिली हुई है, ऐसे कहते थे। अब भी ऐसे समझते हैं कि कोई शक्ति है, यह नहीं समझते कि भगवान की प्रवेशता है। हम्म, यथार्थ ज्ञान नहीं है, बस थोड़ा सा अनुभव है कि हाँ कोई पावर ज़रूर है। आजकल रिद्धि सिद्धि की ताकत तो बहुतों में है, गीता उठाकर सुनाते रहते हैं। बाप कहते हैं यह सब भक्ति मार्ग की पुस्तकें हैं, ज्ञान का सागर तो मैं हूँ। ज्ञान का सागर केवल एक शिव बाबा है। मुझे ही भक्ति मार्ग में सब याद करते हैं। ड्रामा प्लान अनुसार यह भी ड्रामा में नोंद है। साक्षात्कार भी होते हैं। भक्ति मार्ग वालों को भी राजी करते हैं।
ज्ञान नहीं उठाते तो उनके लिए भक्ति भी अच्छी। फिर भी मनुष्य सुधरते तो है ना। भक्ति में भी बहुत सारी मनुष्य आत्माएं ऐसी हैं जो बहुत ही पुण्य का काम करती हैं, के मैनर्स बहुत अच्छे होते हैं। चोरी आदि नहीं करेंगे। भगवान का भजन करने वालों के लिए कभी भी उल्टी बातें नहीं करेंगे। फिर भी भक्त हैं। आजकल तो भल भक्त हैं, फिर भी बहुत देवाला मार देते हैं ना। भक्ति भी पहले सतो प्रधान, सतो रजो तमो, तमो प्रधान हो जाती है ना। ऐसे नहीं कि शिव बाबा का बच्चा बना तो देवाला नहीं मारेंगे। हम्म? पास्ट का कर्म है तो देवाला मारते हैं। ज्ञान में आने से भी देवाला मार देते हैं। इसमें ज्ञान का कोई ताल्लुक नहीं। अगर स्थूल रूप में कोई चीज़ आपके पास है, चली जाती है, है ना, देवाला मार देते हैं, तो इससे ज्ञान का या भक्ति का कोई ताल्लुक नहीं है। जो कुछ हमारे साथ हो रहा है हमारे ही किए गए कर्मों का फल है। तुम बच्चे अब सर्विस पर लगे हुए हो, समझते हो श्रीमत पर सर्विस में लगने से फल पाएंगे। हमको सब कुछ वहाँ ट्रांसफ़र करना है। बैग बैगेज सब कुछ ट्रांसफ़र कर देना है। बाबा को शुरू में बहुत मज़ा आया था। वहाँ से जब निकला तो गीत बनाया। कौन सा गीत सबको याद है? अल्फ को मिला अल्लाह, बे को मिली बादशाही। बाबा को तो नशा चढ़ गया था। श्री कृष्ण का चतुर्भुज का साक्षात्कार हुआ। समझा द्वारिका का बादशाह बनूंगा। ऐसा नशा चढ़ता था। अब यह विनाशी पैसा क्या करेंगे? तो तुम बच्चों को भी खुशी होनी चाहिए। हमको बाबा स्वर्ग की बादशाही देते हैं, परंतु बच्चे इतना पुरुषार्थ ही नहीं करते हैं। चलते चलते गिर पड़ते हैं। अच्छे अच्छे बच्चे बाबा को निमंत्रण देने वाले कभी बाबा को याद नहीं करते। देखो बाबा कंप्लेंट कर रहे हैं और खुद को हमें चेक करना है। बाबा के पास पत्र आना चाहिए कि बाबा हम बहुत खुश हैं, हुँ? आपकी याद में मस्त रहते हैं। बहुत हैं जो कभी याद नहीं करते।
याद की यात्रा से ही क्या होगा? खुशी जोर से चढ़ेगी। तो खुशी का आधार क्या है? बाबा की याद। तो जितना बाबा को याद करते हैं उतना खुश रहते हैं। ज्ञान में भल कितना भी मस्त रहते हैं, परंतु देह अभिमान कितना है। ज्ञान का भी अभिमान हो जाता है कि हमें तो सब पता है। देही अभिमानी पना कहाँ है, पूछ रहे हैं बाबा। ज्ञान तो बड़ा इजी है, योग में ही माया विघ्न डालती है। पहला सब्जेक्ट तो कर लेते हैं, दूसरा सब्जेक्ट बहुत इम्पोर्टेंट है। गृहस्थ व्यवहार में भी अनासक्त हो रहना है। ऐसा ना हो जो माया अंगूरी लगा दे। माया काटती ऐसे है, कैसे काटती है? जैसे चूहा, चूहा ऐसे काटता है। बहुत अच्छा तरीका है, जो भल खून निकल आए पर पता ना पड़े ना। बच्चों को पता नहीं पड़ता कि देह अभिमान आने से कितना नुकसान होता है। थोड़ा भी आया ना कि मैंने किया, मैं करता हूँ, मुझे क्यों नहीं ऐसे, बस जितना भी किया सब बीच खत्म हो जाता है। तो बाबा कहते हैं कि पता नहीं पड़ता है कि देह अभिमान आने से कितना नुकसान होता है। ऊंच पद पा नहीं सकेंगे। बाप से पूरा वर्षा लेना चाहिए। मम्मा बाबा मुआफिक हम भी तख्त नशीन बने। बाप है दिल लेने वाला। हम्म, दिलवाड़ा मंदिर में भी पूरा यादगार है ना। दिलवाड़ा मंदिर है ना, दिल वाला का मंदिर। अंदर हाथियों पर महारथी बैठे हैं। देखा है ना सबने दिलवाड़ा मंदिर में अंदर बड़े बड़े हाथी हैं, उस पर दिखाते हैं महारथी बैठे हैं। तुम्हारे में भी महारथी, घोड़े सवार, प्यादे हैं। हर एक को अपनी अपनी नब्ज देखनी है, अपनी अपनी रग को देखो हम कौन हैं ना। बाबा, बाबा क्यों देखे? बाबा कह रहे हैं मैं क्यों देखूं, खुद ही देखो ना। हमसे ज्यादा हमारे बारे में और कोई जान सकता है नहीं। तो वो कहते बाबा क्यों देखे, तुम अपने को देखो, हम बाबा को याद करते हैं।
और बाबा मिसल सर्विस करते हैं। हमारा बाबा के साथ योग है। रात को जाग कर बाबा को याद करते हैं, अमृत वेले बाबा को याद करते हैं। हम बहुतों की सर्विस करते हैं। चेक करते जाना, अभी नोट करो और फिर चेक करना। चार्ट रखना चाहिए बाबा को हड्डी यानी जिगरी कितना याद करते हैं। कोई समझते हैं हम निरंतर याद करते हैं, बाबा हमारे सारे वहम दूर कर रहे हैं। तो बाबा कहते हैं कोई समझते हैं हम निरंतर याद करते हैं, यह नहीं हो सकता। कहीं समझते हैं हम बाबा के बच्चे बन गए बस, परंतु परंतु क्या अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है ना, ये विधि है। जब तक आत्मिक स्थिति में स्थित नहीं हुए तब तक बाबा को याद नहीं कर सकते। बाबा की याद बगैर कुछ काम किया, हम्म, गोया बाबा को याद नहीं करते। बाबा की याद में सदैव हर्षित रहना चाहिए। याद में रहने वाला सदैव निशानी क्या है? रमणीक रहेगा, हर्षित मुख रहेगा। किसको बहुत खुशी से और रमणीकता से समझाएंगे। समझाने का तरीका भी रमणीक होना चाहिए, ऐसे बोर वाला नहीं होना चाहिए, सीरियस नहीं, रमणीकता से समझाओ। बहुत थोड़े हैं जिनको सर्विस का बहुत शौक है। चित्रों पर समझाना बहुत सहज है। यह है ऊंचे ते ऊंचा भगवान, फिर उनकी रचना हम सब आत्माएं भाई भाई हैं, ब्रदरहुड है। उन्होंने क्या कह दिया? उन्होंने फादरहुड कह दिया है। पहले शिव बाबा के चित्र पर समझाना है कि यह है सब आत्माओं का बाप परम पिता परमात्मा निराकार। हम आत्मा भी निराकार है, भ्रुकुटी के बीच में रहती है। शिव बाबा भी स्टार है, परंतु स्टार की पूजा कैसे हो? इसलिए बड़ा बनाते हैं।
बाकी आत्मा कभी चौरासी लाख जन्म नहीं लेती है। बिल्कुल क्लियर करके समझाना है। बाप समझाते हैं आत्मा पहले स्टार्टिंग में अशरीरी आती है, फिर शरीर धारण कर पाठ बजाती है। सतुप्रधान आत्मा पुनर्जन्म लेते लेते आयरन एज में आ जाती है। देखो कितनी सहज रीति बाबा ने आत्मा परमात्मा चक्र में कैसे आत्मा आती है सब कुछ समझा दिया। बाद में आने वाले तो चौरासी जन्म नहीं लेंगे, सब तो चौरासी जन्म ले नहीं सकते। आत्मा ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। नाम रूप देश काल सब बदल जाता है। ऐसे भाषण करना चाहिए कैसे आत्मा चौरासी का चक्र लगाती है। कहते हैं सेल्फ रियलाइजेशन कहते हैं, परंतु वास्तविकता में सेल्फ रियलाइजेशन कैसे है ना? खुद को कैसे आप अनुभव करो, रियलाइज करो, ये रियल आई है क्या, ये बाबा बताते हैं। तो वह कहते हैं परंतु कराए कौन सेल्फ रियलाइजेशन? आत्मा सो परमात्मा कहना, यह कोई सेल्फ रियलाइजेशन हुआ क्या? ना, ये तो नहीं हुआ ना, ये नई नॉलेज है। बाप जो ज्ञान का सागर है, पतित पावन है, सर्व का सदगति दाता है, वही बैठ समझाते हैं, सेल्फ का रियलाइजेशन कराते हैं। फिर उनकी खूब महिमा करो। उनकी महिमा सुनी, आत्मा का परिचय बताया, अब परमात्मा का भी बताते हैं। उनको कहा जाता है सभी आत्माओं का बाप। वह छोटा बड़ा हो ना सके। परम पिता परमात्मा माना सुप्रीम सोल, सोल माना आत्मा। परमात्मा तो परे ते परे रहने वाला है, वह पुनर्जन्म में नहीं आते हैं, इसलिए उनको परम पिता कहा जाता है। इतनी छोटी आत्मा में पाठ भरा हुआ है।
पतित पावन भी उनको ही कहते हैं। उनका नाम हमेशा शिव बाबा है, रुद्र बाबा नहीं। ये हर चीज बिल्कुल जैसे बाबा कह रहे हैं वैसे समझानी है। भक्ति मार्ग में अनेक नाम रखे हैं, उनको सभी याद करते हैं कि पतित पावन आकर पावन बनाओ, तो जरूर आना पड़े। वह आते तब हैं, कब आते हैं? जब एक धर्म की स्थापना करनी होती है। आदि सनातन देवी देवता धर्म है ना। अभी है कलयुग, ढेर मनुष्य हैं। सतयुग में बहुत थोड़े मनुष्य हैं। देखो, एक युग खत्म हुआ और दूसरा शुरू हुआ, तो दोनों में जमीन और आसमान का अंतर है। एक में ढेर और एक में बहुत थोड़े। गाया भी हुआ है, ब्रह्मा द्वारा स्थापना, शंकर द्वारा विनाश। गीता द्वारा ही आदि सनातन धर्म की स्थापना हुई थी। सिर्फ उसमें भी भूल कर श्री कृष्ण का नाम डाल दिया है। बाप कहते हैं वह तो पुनर्जन्म में आने वाला है, मैं तो पुनर्जन्म रहित हूं। तो अब जज करो कि परमपिता परमात्मा निराकार शिव या श्री कृष्ण, गीता का भगवान कौन? करो जज। भगवान तो एक को कहा जाता है। फिर अगर इन बातों को कोई मानता नहीं है तो समझना चाहिए यह अपने धर्म का नहीं है। सतयुग में आने वाला झट मानेगा और पुरुषार्थ करने लग पड़ेगा। पता चल जाता है ना कि ये सतयुग में आने वाला है या त्रेता में। मूल बात है ही यह, इसमें तुम्हारी विजय है। परंतु, परंतु क्या जाता है, देही अभिमानी अवस्था कहाँ है, है ना। एक दो के नाम रूप में फंसते हैं। भक्ति मार्ग में भी कहते थे, पर वह थी पार ब्रह्म में रहने वाले परमात्मा की। बाकी डर किसका?
बहुत हिम्मत चाहिए। भाषण करने वालों को आत्मा का ज्ञान बहुत मस्ती से देना चाहिए। हम्म, मस्त होकर देंगे, बिल्कुल अथॉरिटी से बोलेंगे तो फिर उसका असर होगा। फिर परमात्मा किसको कहा जाता है, इस पर भी समझाना चाहिए। बाप की महिमा है क्या? प्रेम का सागर, ज्ञान का सागर। वैसे बच्चों की भी महिमा है। किसको गुस्सा करना मना लॉ हाथ में उठाना। गुस्सा करना यानी अपने हाथ में कानून उठाना। बाबा कितना मीठा है। बच्चे कोई काम में नटाते यानी मना करते हैं तो नटवर नहीं बनेंगे। हुँ? अगर कोई काम को मना कर देते हैं, ना कर देते हैं ना, तो बाबा कहते हैं नटवर नहीं बनेंगे। तो नटाना यानी मना कर देना। तो इसीलिए किसी भी काम को, बाबा की कोई भी सेवा को कभी भी मना नहीं करना है। ना यानी नास्तिक हो जाते हैं। तो बहुत मीठा बनना है। अच्छा,
मीठे मीठे सर्व से एबल आज्ञाकारी बच्चों पर माता पिता बाप दादा का याद गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते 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 बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला, अपना बैग बैगेज सब ट्रांसफर कर बहुत खुशी और मस्ती में रहना है। मम्मा बाबा समान तख्त नशीन बनना है। जिगरी याद में रहना है। दूसरा, किसी के डर से पढ़ाई कभी नहीं छोड़नी है। याद से अपने कर्म बंधन हल्के करने हैं। कभी क्रोध में आकर लॉ हाथ में नहीं उठाना है। किसी सेवा में ना नहीं करनी है। हुँ? आज का वरदान है रॉयल और सिंपल, रॉयल भी और सिंपल भी, हुँ? दोनों के बैलेंस से कार्य करने वाले ब्रह्मा बाप समान भव। ना ऊपर ना नीचे, बिल्कुल बीच का। तो कैसे ब्रह्मा बाप समान बनेंगे? जब रॉयल और सिंपल दोनों के बैलेंस से कार्य करेंगे।
जैसे ब्रह्मा बाप साधारण रहे, न बहुत ऊंचा न बहुत नीचा। ब्राह्मणों का आदि से अब तक का नियम है क्या कि न बहुत सादा हो न बहुत रॉयल हो, बीच का होना चाहिए। अभी साधन बहुत हैं, साधन देने वाले भी हैं, फिर भी कोई भी कार्य करो तो बीच का करो। ऐसा कोई न कहे कि यहाँ तो राजाई ठाठ हो गया है। जितना सिंपल उतना रॉयल, दोनों का बैलेंस हो, ये बहुत ज़रूरी है। स्लोगन है, दूसरों को देखने के बजाय स्वयं को देखो और याद रखो, जो कर्म हम करेंगे हमें देख और करेंगे। हम्म, तो आज का अव्यक्त मास का विशेष पॉइंट अभी सुनेंगे। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। अभी आपकी सारी कारोबार श्रेष्ठ संकल्प द्वारा इशारों से चलनी चाहिए। हम्म, संकल्पों से कारोबार चलनी चाहिए। ऐसे लाइट रूप में रहो जो व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ समय समाप्त हो जाए, वही संकल्प उठे जो होना है और जिसको करना है उनकी बुद्धि में भी वही संकल्प उठे कि यही करना है, तब यह साकार वतन सूक्ष्म वतन बनेगा। तो इसकी बहुत प्रैक्टिस करनी है, इसलिए बार बार बाबा देही अभिमानी स्थिति, साइलेंस में रहकर बाबा की याद में समा जाने का अभ्यास, बाबा से रूह रिहान करने का अभ्यास, फरिश्ता बन जाने का अभ्यास कराते हैं ताकि ये साकार वतन सूक्ष्म वतन बन जाए। तो आज भी हम यही अभ्यास करेंगे। अच्छा, ओम शांति।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
आ, कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे।
कर्म हमारे
आ,
कर्म में दिव्यता, वाणी में मधुरता, खुश रहता और खुशी बांटता।
ओ, कर्म में दिव्यता, वाणी में मधुरता, खुश रहता और खुशी बांटता।
निर्मोही के तौर करेंगे।
आ, निर्मोही के तौर करेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
आ, कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे।
कर्म हमारे
कथनी करनी में भेद न रहता, जो कहता वह खुद भी करता। आदेशों को स्वीकारेंगे, कोई भी न शोर करेंगे।
कथनी करनी में भेद न रहता, जो कहता वह खुद भी करता। आदेशों को स्वीकारेंगे, कोई भी ना शोर करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
आ, कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे।
कर्म हमारे
आ, नम्र रहता, और झुकता, ग्लानि निंदा सब कुछ सहता। नम्र रहता और झुकता, ग्लानि निंदा सब कुछ सहता। अपनी कमियों को भरेंगे,
अपनी कमियों को भरेंगे, तब ही हम सिरमौर बनेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
कर्म हमारे श्रेष्ठ बनेंगे जब हम खुद पर गौर करेंगे।
जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख कर और करेंगे।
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 हमें देख कर और करेंगे।